नमस्कार दोस्तों मेरे चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ एक इंफर्टिलिटी के बारे में चोक बूत्री अंडे नहीं देती हैं या देती हैं कच्चे अंडे देती हैं और अगर प्रोपर साइस के अंडे भी दे रह करते हैं एक तो यह प्रोपर साइस का अंडे जो फर्टाइल एक है और एक इंफर्टाइल एक है इंप्रोपर साइस का और कई बार क्या होता है कबूत्रिया अंडे रखती नहीं है यह जो दो सामने आप अंडे देख रहे हैं दो अलगलग कबूत्रियों के हैं तो जो में रीजन है एकी इनफिलिटि काह कि एक तो जो आप उन्हें दाना डाल रहे हैं वो अच्छा और रही हैं जिसके अंदर आईरन केल्शियम रख रखी कमी और डूसरा कि कभूत्रों के अंदर आपके कैल्शियम की काफी ज्यादा कमी है, जिसकी विजाएसे कबूत्री अंडे रख नहीं रही है तीसरा क्या है, मल्टी विटामिन्स की कमी है तो इन तीन चीजों को हम दूर कैसे करें जिससे कि हमारी कबूत्री अंडे रखने लग जाएं उसके बारे मैं मैं आपको बताता हूँ तो सबसे पहले तो आप क्या करिए जो जो कबूत्रियां आपकी अंडे नहीं रख रही है उनको आप जो हम अंडा खाते हैं बोईल डेग उबले हुए अंडे का जो उपर का खोल है वो कैल्शियम ही होता एक तरीके से दूसरा आपको कहे एक मल्टी विटामीन का सिरप आता है किसी भी ब्रांड का किसी भी क्वालिटी का मल्टी विटामीन का सिरप ले लीजिए हर एक मेडिकल स्टोर पे वो एवी लेवल होता है आप सुबह शाम एक एक ढकन आदा लेटर पानी में उन कभूत्रों को डालिए जो अंडे नहीं रखते हैं या फिर अंडे रखते हैं मगर उन में बच्चे नहीं बनते हैं तो में यही दो कारण है जिसकी वज़ाइसे इनफर्टिलिटी या तीसरा इनफर्टिल एक कभूतर जब रखता है जब वो बिमार होता है लकवे में आ जाता है या सोखे में आ जाता है तो उसमें तो हम लोग कुछ कर नहीं सकते जब तक कभूतर एकदम ठीक न हो जाए उसके बाद वो अपना एक्स रखने लग जाएगा और जो कभूतर आपके ठीक है और एक्स नहीं रख रहे है आप ये एक बार तरीका अपना के देखिए ये पक्का है वो कभूतर एक रखने लग जाएंगे थैंक्यू फ्रेंट्स अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सस्क्राइब करना ना भूलें थैंक्यू फ्रेंट्स आगे भी मेरी ऐसी आती रहेंगी वीडियो जिसके बारे में मैं आपको जानकारी देता रहूँगा नीचे दिये हुए बैल आइकोन पे आप प्रेस कर सकते हैं जिससे कि आप मेरे आने वाली वीडियो को सबसे पहले देख सकते हैं थैंक्यू फ्रेंट्स